हेलो दोस्तों, welcome to serial TV. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप gracy goswami के करियर के बारे में जानेंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि gracy goswami ने किन-किन सीरियल और फिल्मों में काम किया है। तो चलिए शुरू करते हैं। अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत करने से पहले gracy goswami साल 2010 में dance reality show dance India dance little champs में एज ए कंटेस्टेंट नजर आई थी। फिर साल 2013 में reality show India's best dramebaaz में एज ए कंटेस्टेंट नजर आई। साल 2014 में उन्होंने सोनी टीवी के सीरियल बंधन से टीवी की दुनिया में कदम रखा। इसमें उन्होंने पिंकी पाटिल का किरदार निभाया था। फिर साल 2015 में gracy goswami कलर्स टीवी के पॉपुलर सीरियल बालिका वधू में निम्बोली यानी कि नंदिनी शेखर के किरदार में नजर आई। साल 2016 में उन्होंने बालिका वधू सीरियल को क्विट कर दिया और झलक दिखला जा सीजन 9 में as a contestant wild card entry ली। फिर साल 2017 में gracy goswami ने crime patrol के एक एपिसोड में शिल्पी रानी का किरदार निभाया था। साल 2017 में ही फिल्म begum jaan से उन्होंने फिल्म की दुनिया में कदम रखा था। इसमें उन्होंने लाडली का कैरेक्टर प्ले किया था। फिल्म begum jaan को डायरेक्टर श्रीजीत मुखर्जी ने डायरेक्ट किया था। साल 2017 में ही ग्रेसी सीआईडी के एक एपिसोडिक रोल में नजर आई थी। फिर साल 2018 में स्टार भारत के शो मायावी मलिंग में ग्रेसी ने प्रिंसेस गरिमा का किरदार निभाया था। साल 2019 में फिल्म cammando 3 में ग्रेसी ने स्कूल स्टूडेंट का किरदार निभाया था। इस फिल्म को आदित्य दत्त ने डायरेक्ट किया था। फिर साल 2020 में फिल्म thappad में इन्होंने सानिया भगत का किरदार निभाया था। इस फिल्म को अनुभव सिन्हा ने डायरेक्ट किया था। फिर साल 2020 में ग्रेसी जी फाइव के वेब सीरीज भल्ला कॉलिंग भल्ला में नजर आई थी। ये वेब सीरीज लॉकडाउन के समय पर आधारित थी। फिर साल 2021 से ग्रेसी सोनी टीवी के सीरियल kyun uthe dil chhod aaye में अमृत के किरदार में नजर आ रही हैं। ये सीरियल 1947 के पार्टीशन के समय पर आधारित है। तो दोस्तों, ये थी gracy goswami के करियर के अब तक का सफ़र। आपको gracy goswami का कौन सा किरदार सबसे ज़्यादा पसंद है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें। Thanks for watching.